MAMAN Khan की गिरफ्तारी को किस तरह देख रहे हो? MAMAN Khan को गिरफ्तार किया गया है, दो दिन के रिमांड पर लिया गया है।
क्योंकि कांग्रेस पार्टी को पता है कि लोगों की जो समस्याएं हैं उनको कैसे उठाया जाए।
और जी, लगातार कांग्रेस में आपसी कलह सामने देखने को मिल रहा है। सैलजा है, रणदीप सिंह सुरजेवाला, किरण चौधरी है। जब उनके प्रोग्राम में जाते हैं तो कहते हैं कि बाप बेटे की नहीं चलेगी, क्या बाप बेटे की सदा चलती रहेगी? इस मामले को किस तरह देख रहे हो? आपसी कलह खत्म होगा?
नहीं, कलह कोई है ही नहीं ना।
जगह जगह गो बैक के नारे लगते हैं जब आपके प्रति पर बारी आते हैं।
नहीं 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 नहीं। देखिए, जब
अब ऑब्जर्वर गए जब आए थे मीटिंग लेने, तब भी गो बैक के नारे लगे हैं, तब भी हुड्डा के खिलाफ नारे लगे हैं। सोनीपत से विधायक आप, सोनीपत से मेयर भी कांग्रेस का है, तो सोनीपत के जो हालात हैं वो बद से बदतर हैं। सड़कें की बात करें, पानी निकासी की बात करें, सीवरेज की बात करें, पीने के पानी की बात करें, उसको किस तरह देखें? सोनीपत से कांग्रेस के विधायक सुरेंद्र पवार हमारे साथ हैं। 2024 को लेकर सभी पार्टियों ने अपना अपना बिगुल बजा दिया है। किस तरह की तैयारी कांग्रेस की 2024 को लेकर अभी तक संगठन भी नहीं बना पाई है जो कि?
देखिए, कांग्रेस पार्टी का प्रत्येक नेता भी, पदाधिकारी भी और कार्यकर्ता भी 24 घंटे लोगों के बीच में है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी को पता है कि लोगों की जो समस्याएं हैं उनको कैसे उठाया जाए। और जहाँ तक विधायकों की बात है, लगातार आप देखते होंगे हर एक सेशन में हरियाणा के लोगों की जो भी डिमांड है काम के लिए या जो भी समस्याएं हैं, आज आप देख रहे होंगे कि हर कर्मचारी वर्ग परेशान है, आज युवा बेरोजगार है वो परेशान है, महंगाई से लोग परेशान हैं। तो हर उन मुद्दों को जो जनता से जुड़े हुए हैं कांग्रेस पार्टी हमेशा उठाती रही है।
पवार जी, लगातार कांग्रेस में आपसी कलह सामने देखने को मिल रहा है। सैलजा है, रणदीप सिंह सुरजेवाला, किरण चौधरी है। जब उनके प्रोग्राम में जाते हैं तो कहते हैं कि बाप बेटे की नहीं चलेगी, क्या बाप बेटे की सदा चलती रहेगी? इस मामले को किस तरह देख रहे हो? आपसी कलह खत्म होगा?
देखिए, कलह कुछ नहीं है, पार्टी में कोई कलह नहीं है। अपने तौर पर अगर कोई व्यक्ति बयान देता है तो उसका पार्टी से संबंध नहीं होता। पार्टी के लिए सभी लड़ाई लड़ रहे हैं और प्रत्येक कार्यकर्ता प्रदेश का और हर एक नेता इसी उसमें है कि हम जनता की आवाज़ उठाएं और कांग्रेस की सरकार बनाएं जिससे कि प्रदेश का भला हो सके।
क्या इस आपसी कलह से कांग्रेस को नुकसान नहीं है?
नहीं, कलह कोई है ही नहीं ना। न, नहीं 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 देखिए देखिए जब
जगह जगह गो बैक के नारे लगते हैं जब आपके प्रति पर बारी आते हैं। अब ऑब्जर्वर गए जब आए थे मीटिंग लेने, तब भी गो बैक के नारे लगे हैं, तब भी हुड्डा के खिलाफ नारे लगे हैं।
देखिए, जब हजारों की संख्या में लोग खड़े होते हैं ना, तो एक आधा व्यक्ति इस तरह का मिल ही जाता है कि जो शरारती होता है और वो शरारत करके चला जाता है। लेकिन मैंने बताया कि प्रत्येक कोई भी ऐसा नेता या कोई पदाधिकारी या कोई भी कार्यकर्ता ऐसा नहीं है जो कांग्रेस पार्टी के खिलाफ बोलता हो।
भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ है, नूह जैसी हिंसा घटना के बाद उन्होंने कहा कि इसमें कांग्रेस का हाथ है, कांग्रेस के कारण ये हिंसक घटना वहां पर हुई है, उसको किस तरह देख रहे हो?
देखिए, उन्होंने कहा, बात कहने की नहीं है, बात उनको जांच करानी चाहिए। वो सरकार में हैं। आज जिस पार्टी की प्रदेश में सरकार है वो उस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं। उनको भी मुख्यमंत्री जी से मांग करनी चाहिए कि इस मामले की न्यायिक जांच हो। और कांग्रेस पार्टी भी इसी बात को कह रही है कि न्यायिक जांच होनी चाहिए।
MAMAN Khan की गिरफ्तारी को किस तरह देख रहे हो? MAMAN Khan को गिरफ्तार किया गया है, दो दिन के रिमांड पर लिया गया है।
देखिए, MAMAN Khan खुद ही, आपने देखा होगा, खुद ही मांग कर रहा है कि इस मामले में या तो एसआईटी बना दो या न्यायिक जांच करा दो। न्यायिक जांच में जो भी होगा, अगर वो दोषी है तो उसको सजा होनी चाहिए।
उसकी गिरफ्तारी को किस तरह देख रहे हो?
देखिए, गिरफ्तारी एक पॉलिटिकल भी हो सकती है। गिरफ्तारी, क्योंकि जब तक ये जांच का विषय है, जब तक सारी चीज़ें तथ्य सामने ना आ जाएं, जब तक किसी को दोषी नहीं कह सकते।
पहले बिट्टू बजरंगी को गिरफ्तार किया गया वहां पर, उसके बाद मोनू मानेसर को राजस्थान पुलिस के हवाले किया गया है। अभी इस पूरे मामले को किस तरह देख रहे हो आप?
मैं वही कह रहा हूँ ना कि ठीक है, अलग अलग तथ्य सामने आ रहे हैं। मोनू मानेसर की कोई बात आ रही है, उधर से उसकी बिट्टू बजरंगी की आ रही है, उधर से MAMAN Khan भी आरोप लगा रहे हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ कि खुद जब हम जब कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि इसकी न्यायिक जांच कराएं, उससे सब सहमत होंगे और उससे कोई दूर भी नहीं भाग सकता उस चीज़ से। तो सरकार उस जांच से क्यों भाग रही है? सरकार को सीटिंग जज की अध्यक्षता में एक कमेटी बना के उसकी जांच करा लें तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, पता लगेगा इसमें कौन दोषी है, किसकी गलती रही है इसमें।
2024 में बीजेपी कह रही है, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष या मुख्यमंत्री कह रहे हैं कांग्रेस का संगठन नहीं खड़ा हुआ है और बीजेपी दोबारा 2024 में 10 की 10 लोकसभा सीटें और हरियाणा में प्रदेश में सरकार बनाएगी।
देखिए, ये कहना तो प्रत्येक व्यक्ति का अधिकार है। वो लोग भी कहते हैं जिसकी 500 वोट होती है कि मैं जीतूंगा, तो इस बात में कोई बात नहीं है। मेन है कि आज प्रदेश देखने वाली बात यह है कि प्रदेश की जनता क्या चाह रही है। आज पूरे प्रदेश की जनता चुनाव का इंतजार कर रही है कि कब चुनाव आए और कब बीजेपी को चलते करने का काम करें।
इंडिया गठबंधन है, उसको किस तरह, उसको लेकर सीटों को जो तकरार बनेगी या बात बनेगी?
देखिए, जब गठबंधन बना है तो सारी बात भी बनेगी, सीटें भी का भी बंटवारा होगा, सारे काम होंगे समय अनुसार। और मैं ये मान के चलता हूँ कि ये गठबंधन जो है इस बार देश में और प्रदेश में बीजेपी को उखाड़ने का काम करेगा।
SONIPAT से विधायक आप, SONIPAT से मेयर भी कांग्रेस का है, तो सोनीपत के जो हालात हैं वो बद से बदतर हैं। सड़कें की बात करें, पानी निकासी की बात करें, सीवरेज की बात करें, पीने के पानी की बात करें, उसको किस तरह देखा?
देखिए, ये बड़ी दुर्भाग्य की बात है कि एक तरफ तो सरकार कह रही है कि समान विकास के हम प्रदेश प्रदेश के प्रत्येक जिले में समान विकास करा रहे हैं। आप देखते होंगे कि इन चार साल में प्रदेश सरकार ने सोनीपत विधानसभा में सौ रुपये भी नहीं दिए। सारा एरिया कॉरपोरेशन में है, कॉरपोरेशन में कोई चार साल में, मैं आपको ये आंकड़े हैं, आप किसी बीजेपी के नेता से बात कर सकते हैं, पूछो कि अभी सरकार ने क्या दिया सोनीपत को। और अब ये 25 करोड़ रुपए का जो पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट ने दिए हैं वो सड़कें बनने के लिए अब काम चल रहा है। तो सोनीपत एक तरफ तो सरकार इसको, सोनीपत के लिए इन्होंने कहा कि हम मेट्रो ला रहे हैं, सोनीपत के लिए जो है वो ट्रेन अपना रैपिड ट्रेन के लिए पहले 2017 में कहा कि सोनीपत से मकबरा चौक से सोनीपत, अगले साल चला दी कि सोनीपत से पानीपत तक, और इस बार तो कमाल ही कर दिया मुख्यमंत्री जी ने, करनाल तक पहुंचा दी। और बजट में आज तक पाँच साल हो गए सौ रुपये भी नहीं दिए हैं। सोनीपत को मेट्रोपॉलिटन सिटी घोषित किया, आपने देखा होगा, बजट में सौ रुपये नहीं दिए, तो कैसे होंगे काम ये? तो ये दो जो है एक तरह से सोनीपत के साथ जो है अन्याय हो रहा है, और इसकी इसका जवाब सोनीपत की जनता इस बार लोकसभा में भी देगी और विधानसभा में तो दे ही रखा है।
हरियाणा के मुख्यमंत्री कहते हैं सभी विधायक बराबर हैं, सबका साथ सबका विकास, सभी विधायकों को हम सम्मान पैसा दे रहे विकास को लेकर, किसी जिले के साथ कोई भेदभाव नहीं कर रहे हैं।
तो आप तो देखते होगे कितना पैसा आया सोनीपत में, या तो आप ही बता दो। आप तो सारा दिन जो है सभी नेताओं के इंटरव्यू भी लेते हैं, अखबार भी लिखते हैं, पढ़ते हैं।
सो, सोनीपत में यह नहीं पता सड़कों में गड्ढे हैं, गड्ढे में सड़क है।
बिल्कुल बिल्कुल, हालात ये हैं, बहुत हालत ख़राब हैं, और ये शुरू में ही जो है सरकार को यहाँ के लिए बजट देना चाहिए ना।
इस इसका कारण या ये है क्या कि कांग्रेस का विधायक सोनीपत से इसीलिए भेदभाव है?
अब मैं ये बात कहूँ तो कम से कम बीजेपी वालों को ये भी देखना चाहिए, एमपी तो उन्हीं का है। चलो अगर मान लो ये करें कि भाई सोनीपत विधायक आवाज़ नहीं उठा रहा, तो एमपी तो है ही, और एमपी हर महीने जो है डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट प्लान की भी मीटिंग भी लेता है, तो उसको दिखाई नहीं दे रहे सड़कें कैसी हैं। सारी कहानी है कि बजट देना चाहिए सरकार को, जो कि बजट नहीं दिया गया।
क्या लगता है आने वाले समय में जनता इस हालात को देखकर किसकी तरफ जा सकती है, जो सोनीपत के बद से बदतर हालात हैं?
पूरे सोनीपत का ही नहीं, मैं तो पूरे हरियाणा की बात कर रहा हूँ। हरियाणा की जनता ने मन बना रखा है कि इस बार हरियाणा से बीजेपी को चलता करना है और चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में हरियाणा की सरकार बनानी है।